हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Dekho Tech Safar पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपसे हम बातें करने वाले हैं कि दरअसल होता क्या है ना, जब हम लोग अपना Mobile phone रीसेट करते हैं, मतलब रीसेट करें या पुराना वाला छोड़ के नया कोई फ़ोन मिल गया उसको यूज करने लगे, तो एक समस्या आती है। समस्या ये आती है मोबाइल नंबर वाली कि मोबाइल नंबर हम लोग के पास से डिलीट हो जाता है। तो कैसे हम मोबाइल नंबर को रिकवर करें Mobile phone को रीसेट हो जाने के बाद, हम इन्हीं सारी बातों के बारे में आपसे चर्चा पर चर्चा करने वाला हूँ। और मैं एक नहीं दो तरीका आपको बताऊंगा रिकवर करने का, और दोनों तरीका ना 95% वर्किंग है। 100% तो लोग बस जबान से अपने कह देते हैं, लेकिन गारंटी कोई नहीं दे पाता है। लेकिन मैं 95% आपको गारंटी देता हूं कि आपका ना यहाँ पर जो मोबाइल नंबर है वो रिकवर हो जाएगा। मैं दो तरीका आपको बताने जा रहा हूँ, और जो आखिरी वाला तरीका है वो बहुत ही मतलब काबिल तरीका है। पहले पहला तरीका देखिए, फिर आखिरी तरीका देखिएगा। आइए दोस्तों आपको बताता हूँ कैसे कैसे क्या है। तो जैसे हम लोग जब डायलर में जाते हैं और यहाँ से कोई मोबाइल नंबर जब हम लोग सेव करने जाते हैं ना, यहाँ से क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट पे, तो आप ऊपर देख पाते हैं यहाँ पे हम लोग जब लोग अपना नाम यहाँ पे लिखने जाते हैं तो यहाँ पर एक gmail आ जाता है। आप फटाफट यहाँ पे देखिएगा, ध्यान करिएगा, यह gmail आ जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ना हमारा जो मोबाइल नंबर होता है इस gmail में सेव होता है, ठीक है। आपको मैं लाइव दिखाना चाहूँगा क्रोम ब्राउज़र में चल के, और यहाँ से हम आ जाता हूँ थोड़ा सा यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र में हूँ और यहाँ पे इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ कॉन्टैक्ट्स में आ जाता हूँ। और आप देखिए मेरा गूगल में सारे के सारे कॉन्टैक्ट ना सेव हैं, देख सकते हैं। आप इसको कैसे फाइंड करेंगे आइए मैं बताता हूँ। आपको करना क्या है, दरअसल हम लोग जब ना जैसे नया नया जब मोबाइल लेते हैं, प्ले स्टोर वगैरह बनाते हैं, तो नया gmail आईडी बना लेते हैं। तो गलती यहीं पर होती है। हमको क्या करना है, सबसे पहले जो पुरानी वाली हमारी gmail आईडी था ना, उनको यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे। पहले इस वाले को हटा लेंगे और हम पुराने वाले को लॉगिन कर लेंगे। जब पुराने वाले को लॉगिन करेंगे, देखिए जब यहाँ पे आप नंबर सेव करने जाते हैं, यहाँ पे gmail आता है, इस तरह से उसमें भी gmail आता रहा होगा, तो वही gmail यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद हमें क्रोम ब्राउज़र में जाना है और इस तरह से लॉगिन हो जाएगी आपकी आईडी क्रोम ब्राउज़र में भी। और यहाँ पे जो एक टैब बना है ना, इस टैब पे क्लिक करिएगा, कॉन्टैक्ट पे क्लिक करिएगा, आपका सारा का सारा ना यहाँ से मोबाइल नंबर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं। गूगल में आपका सेव रहता है। और इतना ही नहीं, आपका फोटो वगैरह ना सब कुछ सेव रहता है। आप देख लीजिए यहाँ पे फोटो में, देखिए फोटो पे मैंने क्लिक किया ना, सारा फोटो सारा वीडियो सब कुछ यहाँ पे सेविंग आपका मिलेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। आइए दोस्तों आपको बताता हूँ कि अब अगला तरीका है। पहला तरीका तो बता दिया, इतना कुछ करते हैं तो आपका मोबाइल नंबर रिकवर हो जाएगा। दूसरा तरीका है कि आपको एक application का मदद लेना होगा जिसका नाम है फेसबुक मैसेंजर। फेसबुक सब लोग यूज करते हैं, मैसेंजर सभी के फ़ोन में होता है। हमें मैसेंजर को ओपन कर लेना है। मैसेंजर को ओपन करने के बाद कॉर्नर पे थ्री लाइन आएगी, इस थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे और सेटिंग के ऑप्शन पे चले जाएंगे। सेटिंग के ऑप्शन पे जैसे जाएंगे और नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन होता है फ़ोन कॉन्टैक्ट्स का, और इस पर हम क्लिक करेंगे और मैनेज कॉन्टैक्ट पे जाएंगे और आप यहाँ पे देख पाएंगे ना कि आपके फ़ोन में जितना मोबाइल नंबर पुराने वाले में था सही मोबाइल नंबर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये कैसे होता है, ये जो मैसेंजर होता है ना ऑटो सिंक कर लेता है। ऑटो सिंक का मतलब है कि जैसे आप लोग देखते होंगे जब फेसबुक चलाते हैं ना तो नीचे जो फ्रेंड रिक्वेस्ट आता है, फ्रेंड जिनको बनाने का ऑप्शन आता है, वो सब लोग हमारे हम लोग के परिचित होते हैं। वो कैसे होते हैं, इसी सिंक की मदद से होते हैं कि सारा कुछ वह जान जाता है कि इनके मोबाइल में किनका किनका नंबर सेव है और मोबाइल नंबर से सब लोग फेसबुक आईडी बनाते हैं और वो ऑटो डिटेक्ट करके वहाँ पर दिखाने लगता है। तो ऐसे जिनका नंबर चाहिए उनके पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आ जाएगा, लिख लीजिए। लिखने के बाद सेव करना होगा दोस्तों। यहाँ पे ऐसे डायरेक्टली आप सेव नहीं कर सकते हो, लेकिन गूगल वाला तो ऑटोमेटिक आ जाता है, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा वीडियो ना आपको बहुत अच्छी लगी होगी। यदि हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम मिलेंगे किसी नई वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।